वर्मा कौाइन्स कलेक्शन में आप सबका स्वागत हैं। आज हम आपको भारत सरकार द्वाराचारी दो रुपए के समारक सिक्के दिखाएंगें। भारत में दो रुपए के सिक्के 1982 में शुरू हुए थे। हमने यह जो सारे सिक्के पुझाय हैं यह सारे दो रुपए के ही सिक्के हैं। यह सारे सिक्के दो रुपए के स्टील के हैं। यह जो अब 2019 में चले सिक्के वो हैं। ये सारे स्टील के सिक्ए दो रॉपई के है ये स्टील के दो रॉपई के बड़े वाले सिक्ए है और ये दो रॉपई के सिक्ए 2019 में जो कलेक्शन लिखा हुआ हैं उसके हैं यह सारे दो रुपए के समारक सिक्खे है जो की 1982 से अरंब हुए थे भारत सरकार का पहला दो रुपए का सिक्खा 1982 में ही चलाता है वो भी नोवे एशियाई गेम्स के उपलक्ष में फिर ये स्टील के सिक्खे अरंब हो गए थे ये वो है और जो हमने सिक्खे सजाए थे स्टील की वो हमने आपको पहले ही दिखा चुके भारत में 1982 में नोवे एशियाई गेम्स शुरू हुए थे उसके उपलक्ष में ये सिक्खा छपा था बीच में जंतर मंतर का चित्व छपा है नीचे नियू दिल्ली लिखा हुआ है तदा उसके नीचे सन 1982 लिखा हुआ है और हिंदी में नोवे एशियाई गेम्स लिखा है और इंग्लिश में नाइंथ एशियाई गेम्स लिखा है ये सारे सिक्खे नोवे एशियाई गेम्स के इसके बाद भारत के लक्षे वाले सिक्खे चले जो की 1982 में ही चले थे 1982 से लेकर 1990 तक सिक्खे ये चले ये सिक्खे चोटा परिवार फुशिया अपार के उपर 1903 में चला था सिक्खे के बीच में माता पिता के साथ दो बच्चे को दिखाया गया है एक के हाथ में गुबारे है और इंग्लिश में लिखा हुआ है समाल फैमिली हैपी फैमिली तदा सन 1993 लिखा हुआ है ये सिक्खा विश्व खदे दिवस के उपलक्ष में 1993 में चपा था इसमें हिंदी में जैविक विविजता तथा विश्व खदे दिवस लिखाए तथा इंग्लिश में वर्ल्ड फूर्ड डे पायो डिवेस्ट्री लिखावाए तथा सन 1993 लिखा है पीच में सिक्खे के परवत बादल नदी वा नदी में मचलिया तेरती हुई दिखाई गई है परवत के पीछे उपता हुआ सूर्य दिखाए गए है पोदों को भी दिखाए गए है और सबसे उपर विश्व खदे दिवस का लोगो चपा हुआ है ये सिक्खा विश्व खदे दिवस के उपलक्ष में 1994 में छपा था इसमें हिंदी में जल जीवन का अधार वा विश्व खदे दिवस लिखाए तथा इंग्लिश में World Food Day Water for Life लिखाए बीच में बहते हुए पानी के उपर जल की बूंद को दिखाया गया है तथा उसके नीचे सन 1994 लिखाए और विश्व खदे दिवस का लोगो भी चपा हुआ है ये सिक्पा एगरी एक्सपों के उपर सन 1994 में छपा था इंग्लिश में Globalizing Indian Agriculture लिखाए और हिंदी में भारती थिर्शी का व्यश्वी करन लिखाए बीच में गाय का चित्र छपा है तथा दोनों और गयों के बोदों को दिखाया गया है तथा नीचे एगरी एक्सपो 95 लिखा हुआ है तथा उसके नीचे सन 1995 लिखा हुआ है ये सिक्पा आठवा विश्व तमिल समेलन के उपर सन 1995 में छपा था हिंदी में आठवा विश्व तमिल समेलन लिखा है इंग्लिश में एट वाल्ड तमिल कंफरेंस लिखा है तथा बीच में संत तीरू बलुवर जी का चित्र छपा है तथा हिंदी वा इंग्लिश में उनका नाम लिखा हुआ है यह सिक्का सरदार वल्ला भाई पटेल जी के उपर 1996 में छपा है बीच में उनका चित्र छपा है तथा हिंदी वा इंग्लिश में सरदार वल्ला भाई पटेल लिखा हुआ है यह सिक्का शुबाश चंद्र बोश की जनम शती के उपराक्ष में सन 1997 में छपा था बीच में उनका चित्र छपा है और हिंदी में शुबाश चंद्र बोश जनम शती लिखा हुआ है और 1997 में लिखा हुआ है उनका जनम 1897 में हुआ और 1997 में सव वर्ष पूरे होते है यह सिक्का देश बंधु चित्रंजन दास जी के उपर 1998 में छपा था बीच में उनका चित्र छपा है तदा हिंदी वा इंग्लिश में उनका नाम लिखा है तदा सन 1998 लिखा है तदा 1870 से 1925 लिखा हुआ है 1870 में उनका जनम वा 1925 में उनकी मृत्य हुई थी यह सिक्का शीरी अरविंद जी के उपर 1998 में छपा था बीच में उनका चित्र छपा हुआ है वा हिंदी वा इंग्लिश में शीरी अरविंद लिखा हुए सम्पूर्ण जीवन जोग है हिंदी में लिखा हुआ है तथा इंग्लिश में आल लाइफ इस जोगा लिखा हुआ है यह सिक्का शात्रपती शीवा जी के उपर 1999 में छपा था बीच में उनका चित्र छपा है तदा हिंदी वा इंग्लिश में शात्रपती शीवा जी लिखा हुआ है यह सिक्का सन 2000 में सुप्रीम कोर्ट आफ इंडिया के उपर छपा था सुप्रीम कोर्ट आफ इंडिया की स्थावना 1950 में हुई थी तदा सन 2000 में 50 वर्ष पूरे होते हैं इंग्लिश में सुप्रीम कोर्ट आफ इंडिया लिखा है और हिंदी में भारत का उस्तम न्याले लिखा है तदा बीच में अशोक स्तम वाए और अशोक स्तम के उपर अशोक चक्तर छपा है नीचे 1950 से 2000 लिखा हुआ है ये सिक्का सन 2002 में संत तुकाराम जी के उपर छपाता बीच में उनका चित्र छपा है तदा हिंदी वा इंगलिश में उनका नाम लिखा है वा भक्ति वा भरतत्व जागरिती लिखा हुआ है तदा नीचे सन 2002 लिखा हुआ है ये सिक्का भारतिय रेल के 150 वर्ष पूरा होने के उप्लाक्ष में सन 2003 में छपा था हिंदी वा इंगलिश में रेलवे लिखा है और इंगलिश में 150 गलोरियस इयर्स लिखा हुआ है और हिंदी में 150 गोरंपूर्ड वर्ष लिखा हुआ है तदा बीच में इंडियन रेलवे का लोगों हाती छपा है जिसने लालटें उठा रखा है भारते रेल की स्थापना अठार सो त्रेपन में हुई थी अज़ा दो हजार तीन में एक सो पचास वर्ष पूरे होते हैं इसमें भोलू दा गार्ड लिखा हुआ है इसके बाद स्टील के क्रॉस के निशानवाले वाविक्ट्री के निशानवाले दो रुपए के सिके चले थे ये दो रुपए के हजारों सिके हमने मेर्ष के उपर सजाए हुए थे ये स्टील का सिकका लुई ब्रेल के उपर सन 2009 में छपा था बीच में उनका चित्र चपा है तधा 1809 से 2000 लिखता है 4509 में उनका जनम वाद 2009 में उनके 200 वर्ष पूरे होते हैं इन्हों ने ब्रेल लिप्टी का अविश्कार किया था सन 2010 में रिजार्व बेंट के ऊपर ये सिक्का चपा हुआ था रिजार्व बेंट ऑफ इंडिया का लोगो शेर बीच में चपा हुआ है तता उसके पीचे पेर चपा है तता प्लेटनम जियन्ती हिंदी वा इंग्लिश में प्लेटनम जुबली लिखा हुआ है स्टेट बेंक ऑफ इंडिया की स्थाफला इन्यस्व पैटिस में हुई थी और 2010 में इनके 75 बेंक ऑफ इंडिया की स्थाफला इन्यस्व पैटिस में हुई थी तता 2010 में 75 बेंक ऑफ इंडिया राष्ट मंदल खेल दिल्ली में 2010 में हुए थे उसके प्लाक्ष में ये सिका चपा था बीच में राष्ट मंदल खेल का लोगो है और उसके नीचे दिल्ली 2010 लिखा हुआ है तता नाव 19 में कॉमर्वेल्ट गेम्स लिखा हुआ है ये स्टील के आम सिक्क्य है जिसको हमने मेंस के उपर सजाया था और ये सन 2019 में स्टील के नए सिक्क्य जारी की हुए इनको भी हमने मेंस के उपर सजाया हुआ और ये सारे भारत के नक्षे वाले सिक्क्य है जो की आम परचलन में जारी है अब दिए अगर आपको हमारी वीडियो ये अच्छी लगी है तो लाइक करें और अगली वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें अगली वीडियो में हम आपको 25,000 सिक्के दिखाएंगी